मॉर्निंग देखिया आज हम बहुत हैं एक आपका मार्केटिंग प्लान कि आज मार्केटिंग प्लान में बहुत सरा अदमी सब का क्वेशन होता था कि सर मार्केटिंग प्लान को एक बार फिर से किया जाए तो हम आपको मार्केटिंग प्लान में सर सबसे पहले हम लोग को क् है कि 6% फिर 3000 में 9% फिर 10,000 में 12% 20,000 में 15% 32,000 पांसाब में 18 और 45,000 में 21,25 आप 21,25 जैसे आता है उसके बारे में हमको जानकारी लेना जरूरी है तो सबसे पहले क्या है कि कोई भी आदमी यहां आते हैं, तो सबसे पहले आपको क्या चीज़ का जयान कारी माई देना है, पी-बि ये दो सबस्प्टरी में चल रहा है अगर इसको बात करियेगा, तो एक पी-बि पर तین रूपया, तो किसी भी आदमी को अगर 1000 PV करना होगा तो आपको इसमें 3 से गुना करिएगा कितना हो जाएगा? 3,000 किसी भी आदमी को आपको क्या करना है minimum आपको करना है अगर 3000 का आप समान लेते हैं तो आपको 1000 पॉइंट आपको बन जाएगा ठीक है? इसके बाद हो गया कोई भी आदमी जब तक 1000 PV ने बनाएगा तब तक यहाँ कार्ड नहीं बनेगा ठीक है? आप माली जब आपके साथ कोई आदमी एक नया परसन आता है तो वो क्या करता है कि 1000 पॉइंट PV का मार्केटिंग किया और यहाँ से क्या हो गया? कार्ड बना लिया कि सर हम वोई कर देंगे बीस को जोईंग कर देंगे उनको बोलिएगा कि ौईश परसन अरत करना है कि मालनी जिया एक महना में अगर वोई कितना जोईनिग किया? सिर्श आए वो एक्जांपूल दे रहे हैं कितना जोईनिग किया? एक हजार सबका पीवी कितना हो जाएगा एक हजार सबका पीवी कितना हो जाएगा एक हजार सबका पीवी एक हजार फिर सबका पीवी एक हजार ता अगर दस आदमी है तो एक हजार करेगा कितना हो जाएगा कितना पीवी हो जाएगा दस हजार पीवी हो गया यह अपना कितन सबब्सक्राइब नाजान को किसे 5F यहां पर यहां पर 10 घाल आपका हुआ parenth इसका कैटने कीतना प्लूल संट हो जाएगा तरत से 15000 का जिड़ा थे यह वो गया और आप जो मार्केटिंग किया हो जायगा मान लीजे कि बारए सब का 12% कितना हो गया लगब अपका यह बारस सबायो का 12% हो जाएगा 1445 रुप्या यह बी हो जाएगा पोट्ल जो यह कितना हो जाएगा दस 1444 रुप्या अब देखें कि शुरू महना कोई भी इनसान आता है, पहला पो मार्केटिंग एक हजार पीबी का किया, ठीक है, और इसके नीचे में इस तरह का कंडिशन बनता है, इसको कितना का मार्केटिंग हो गया, एक हजार चुबाली शुरू गया, अब नया अदमी है तो अगले महना में क्या हो अब देखे जब यह इसको यह प्रोड़क्ट श्री में मिलेगा, तो इसको समझ में आएगा, कि भईया हम कुछ ने कियें, दस आदमी को लाएं, और हलका मार्केटिंग हर एक आदमी किया, तो हमको कितना कमिशन बन गया, एक हजार पे तालिए, अब अगला महना में क्या ह एक सिंगल आदमी बच गया, तब क्या होगा मार्केटिंग प्लान का, उसको समझना है कि अगर सिंगल लेग अगर अगर मेरा है, आने वाला समय में सिंगल लेग से भी यहां पर लाखवा आप कमा सकते हैं, ठीक है सर जी, वह दीरे-दीरे क्या कर रहा है, अपना घर में मा मार्केटिंग करते-करते, च्छों मेंना साल भार के बार के बाद क्या हुआ यहां 35 Пीए हुग गया, पहले से पीभी कितना है, इस आदमी का मान लिजे कि यह आदमी क्या है मान लिजे कि आपको सुनिल जी है तो सुनिल जी का पहले से पीबी कितना है 10,000 और यह 35,000 हो गया तो दुनू को जोर यह गाद कितना हो जाएगा 35,000 हो गया तो यह 35,000 हो गया यह हो गया अभी का PB 10,000 पहले वाला था तब दुनू का जोरिये गात कितना हो जाएगा ये 45,000 पीबी हो गया तब 45,000 पीबी कितना हो गया है इस्टार तब मान लिजे कि अगर ये 35,000 पीबी का एक बार है हम किल्कुलेसन आपको दिखाते हैं तब पहला अगर ये श्टार बनेंगे तो मिनिममम कितना पीबी का आपको मर्केटिंग करना परेगा कितना का मिनिममम 3,000 पीबी का 3,000 पीबी को आपको करना है क्वालिफाइ करने के लिए 3,000 पीबी करना जरूरी है आप dixnya, अकाई Mb Daigo का Snapchat यह इदर कितना है 35 अब यहां पर देखें किए आपका कमिशन कितना बनेगा है अब को कैलकुलियसण पाउट में जहिएका, अबध देखना है कि मेरां कमिशन कितना बनेगा में 25,000 बएना पार यह 18% पर है ठीक है और यह जो आपका 45,000 पर लाहे कितना पर है 25 पर यह कितना पर है 25 पर ठीक है आप कहिएगा सर 21 से 25 कैसे होते हैं देखें यहाँ पर लिखा हुआ है कि 1000 PV प्रसनल PV पतलब PPV मतलब प्रसनल PV दू हजार हो गया नीचे से तो दूनों मिला कितना हो गया तीन हजार तो यहां पर जब यह 3,000 PV होता है तो उस माह में आप क्वालिफाई एस्टार एजेंट का लाते हैं तो आपका बोनस कितना मिलेगा 25 पर सेंट समझे हैं अगर कोई इंसान मान लीजे आप यहां पर 1000 PV कीए और नीचे से मान लीजे कि आपका प्रसनल PV प्रसनल繼 प्रसनल पे रहे एगा गर 20 पर समझेोगे थो आप देखे यह 35,000 और irrelevant तो तीन हजार का सेल्स वालू कितना हो जाएगा चारहजार चारहजार का पचीस परसेंट कितना हो जाएगा एक हजार और यहां पर कितना हो गया 35,000 तो पैंटीस हजार का सेल्स वालू कितना हो जाएगा 40,000 मान लिजे तो 40,000 का difference कितना बन जाएगा यह 18 पर है यह 25 पर गजाएगा तो 7 का कितना हो गया 28 28 10 कितना हो गया आपका 3800 रूपिया यह 3800 रूपिया आपको क्या होगा कि e-bailet account में e-bailet account में आपका जमा हो जाएगा कौन किसके लिए star के लिए अब क्या है कि इतना दिन अगर शुरू में हम लोग मार्केटिंग करते थे घर से ही मार्केटिंग करते थे जब star बन गया इस्टार का minimum income कितना हो गया आपका 4000 के लगवा 3800 का 3800 में क्या हमको 1000 PV करने के लिए घर से पैसा लगाने का जुरत परेगा क्या नहीं परेगा अब देखे कि अगर 3800 आपका star पर आता है तो पहला आपको यह चीज समझना जरूरी है क्या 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 लेबल पर हो गया इस्टार लेबल पर अब यह 3500 पर यह क्या यहां पर कौन star है सुनील जी star है उपर में फिर इसके नीचे भी बिजनेस होगा की नहीं होगा सो पहले बताईए यहां धीरे धीरे अगर इसके नीचे भी अगर 10,000 PV हो गया तब 3510 कितना हो गया 45 यह भी क्या बन जाएंगे star जब ही आपका दूसरा star आता है तो 2% आपका बढ़ जाता कि 37% अब यह 67% जब यह आप जाएगा तो पहला अगर लेख आपका होता है तो धीरे-दीरे क्या है कि गौञ से बहर लेख खोलेए एक गौञ में एक ही लेख खोलेए अभी हमाप क्या करतें एक गौं में 5-10 पो लेख खोल देते हैं उसमें क्या होता अपना मे मारा हमारी हो जाता है इसलिए एक लेग अगर आपका गौंव में है तो दूसरा लेग मत खुलिए बात को समझे कि नहीं आप गौंव से बाहर फिर का पो क्या करना है यह दूसरा लेग भी आपको दिरे-दिरे करके आपका स्टार बना रहा है जब यह आपका दूसरा लेग जाता है स्टार रूबी का मिनीमम क्या है कि सर अगर स्टार बनते हैं तो मिनीमम एक स्टार का इंकम चार हजार से लेकर आपका लगबग आपका दस हजार के बीच में ही रहेगा उससे ज्यदा इंकम आपका एक स्टार का नहीं जाता है ठीक है अगर स्टार रूबी में क्य है आपका स्टार रूबी में क्या गो लेगा आपका तीन गो लेग एक लेग में स्टार में अगर आप सही में स्टार है एक लेग से कितना का बिजनेस जाएगा एक लेग से कितना का बिजनेस जाएगा यह पूरा स्टार का लेगा एक लेग से 30,000 का बिजनेस गया आपका तो 20000 1,001,002,000 हो गया यह total कितना पे हैं सब आदमी और यह कितना पे हैं कितना का difference बनेगा चोंका 1,002,000 का 6 परसन कितना हो गया बाराचे के बहतर साथ साथ हजार, साथ हजार, दूसर बहतर सु रुपिया अगर आप यह 3,000 का marketing करते तो इसका सेल्स वाल्यू कितना हो जाएगा, चारथा का 31% कितना हो जाएगा लगवग आपका 4012ारा लगवग आपका साहे 1200 रुपिया, अगर ये साहे 1200 रुपिया और जोर देजे, 0, 5, 4, 8 लगवग 84, सा 50 रुपिया आपका का मोवाइल इनसेंटीव मोवाइल स्टार्ट रुपिया कितना रुपया मिलताआपको? तो दूनों को जो लिए जीरो पांच पांच चार नो दसको जीरो हां से लिए एक कितना हो गया 20,950 रूपिया यह टोटल क्या हो जाएगा आपको एस्टार रूबी जब बनिएगा एस्टार रूबी में क्या होगा यह आपके एकॉंट में ट्रांसफर होगा अब देखें ज जार किसी भी एजनसी को दीजिएगा उहांस खेल के क्या करेगा आपको गारी देदेगा ठीक है क्योंकि एस्टार रूबी के बाद आपको गारी चाहिए क्योंकि तीन लेक बाद चोथा लेक कहां खोलिएगा आपको बाहर जाना पड़ेगा 50, 60, 700 किलो मीटर की रेंज में आपको जाना परेगा तो एक इस्टार रूबी जब बनते हैं जब आपका तीन लेक क्लियर हो जाता है तब आप क्या करिए आपके पास बाइक होना जरूरी है इस पैसा को क्या करिए बाइक में लगा दीजे जब ये आपके पास बाइक खरिद लीजिए इस्टार रूबी सुझिक से इस सब बुलिए सब करते हैं को कि सब दूसरे बिसिवर मेरा नहीं है है chilli सॉ यह मेरा रीजे न मिस अगल बकल में रहेंगे ता पूलेगा कि मेरा भी जोईनिक कर सकते हैं इस विर्जा में पोड़ाता है तो यह अगर我们 रितालीस तीम खारता है तब बूतार है पर घेना नहीं पर रहीं परसेंट आपको क्या हो जाएगा फिर बढ़ जाएगा 31 कीतना हो जाएगा 33 फिर आपको क्या करना है फ्हार में ख़ना shift5 Subscribe क्रेगा तो फिर दो परसेंट और बढ़ जाएगा जब आपका छथा क्वालिफाइब 85,000 पूरेगा यह 2icon और बढ़ जाएगा जब a star diamond बनते हैं तो आपका 6 ओ ले कमप्लीट हो जाता है एक लेक से हम कितना का बजनेस लिए थे 30,000 का तो छोग औ आपका अस्थार है तो कितना हो जाएगा 1,08,000 एक 1,08,000 इसको sales value में convert करिगा तो कितना हो जाएगा ठाय लाएक इस टैस टार है कितना हैं ये सब पाचीस पर सब पैस ये 25 निये 25 पर 살 कि तुल्टी टूलाग का और रहे लाग का बारफ परसक्ता हो गया 12 दोना 24 चूरबी सुष कितना हो जाईगा थाज़ी 30,000 रुपिया यह 30,000 रुपिया आपका यह हो गया पुंची मिलिया डिफ्रेंस ठीक है और दूसरा इसका क्या आता है डिवलप्मेंट अगर डिवलप्मेंट का बात करिएगा अगर इसके नीचे भी एगा डिवलप्मेंट आप लीजेगा डिवलप्मेंट अगर डिवलप् होता है लीडर्शिप जो पूरा दुनिया से बनके आता है लीडर्शिप लीडर्शिप बात करिएगा एक हजार ये भी हो गया अगर पोर्टल बात करिएगा तो लगभग आपका 41,000 तक का इंकम आपका इस्टार डैमन्ड में आता है अब देखिए कि जब 41,000 रपिया जब इस्टार डैमन्ड में आपके पास आना सुरू हो जाएगा तो सर्-41,000 रपिया कौम है की जएदा है क्योंकि आज की डिट में 41,000 रूपिया सदाराण रूपिया नहीं है अब आपको देखिए कि 41,000 नहीं चलेगा इसलिए जब आप डेमंड बनते हैं तो आपको जग के रहना जरूरी है अब देखे कि हम बता रहे हैं कि जैसे बहुत सारा जब डेमंड बन जाते है तो आप जैसे यहां पर सुनील जी स्टार डेमंड बन गए आपको तक त्लिस हाजार रुपीय आएगा यहा पहला तो गया डेमन्ट तक हम बता दें इस किल्कुलेसंस से आप करिएगा तो डेमन्ट तक आपका इंकम आ गया अब क्या हो गया कि अगर एक लेग मेरा सिंगल लेग चल रहा तो सिंगल लेग पर कैसे इंकम आएगा ठीक है अब यहां समझना जरूरी है अब यहां पर आपका पहला एस्टार यहां पर है ठीक रबिंदर जुक्षर देंगстै रहे चलने वाले के लिए क्या होगा, इसका समस्यागा समधान कैसे होगा, मान लिजे यहाँ पर, यहाँ पर कोई अदमी क्या है, यहाँ पर मान लिजे कि सोनी कुमारी है, सोनी कुमारी, यहाँ पर इसका क्या चल रहा है सोनी कुमारी का यह सुनील जी तो डैमन्ट बन गए मज सोनी कुमारी का सिंगल लेग चल रहा है एकदम सिंगल फ्रॉंट बाला ठीक है तो सोनी कुमारी यहां क्या कर रही है कि अपना कितना का मार्केटिंग कर रही है तिन ह़जार का सेल्स बालेओ कितना occupied लेगा चार हजार चार हजार का पच्तिस परसन कितना हो गया एक हजार रुपया हमाली सुनिक यह लिए चान। बिजनस कर रहा है तो 40,000 का कितमा जाएगा 40,000 का कितना हो गया 50,000 50,000 का पहला जन्रेशन है पहला जन्रेशन पे कितना मिलता है पहला पे क्या है ये 15 परसंट जो आपका लीडर से डेवलोपमेंट है क्या है डेवलोपमेंट डेवलोपमेंट आपका कितना है आपका 15 परसंट तो पहला जो आपका star है तो पहला star पर यह कितना हो गया 40,000, तो 40,000 का 4% कितना हो गया? 16,000, फिर इसका यहाँ पर हो गया 20,000, 20,000 का करेखा算स about लूट, 25,000 मानिए, 25,000 का 3%, कितना हो गया? 25,000, फिर ये 4, पर 25,000, फिर ये 4,000 हो गया, 4,000 पर कितना मिलेगा? च्छेंचार हो गया, इस पर कितना मिलेगा आपको? दो परसेंट तो ये पंदरा हजार का सेल्स वल्यू कितना हो गया बीस हजार तो बीस हजार का दो परसेंट कितना हो गया चार सो फिर ये आपका हो गया पच्मा जनरेशन पच्मा है दस हजार तो दस हजार का सेल्स वल्यू कितना हो जाएगा सरे कि 15.000 का एक परसेंड कितना हो जाएगा एड़ सफ चोटल को जोड़िए को समझ भाजाएगा 25 थीपचालीस एकालीस एकालीस यह इकावण एकावण सात कितना हो गया 2589 एक उनसट उनसट हो गया एक साठ चाहर चॉनसट लगवग आपका हो गया आपका 64 रुपिया का क्या हो जाएगा आपका इंकम बनेगा लगवाग आपका ठीक है आप क्या हो गया कि कि किसी का अगर सिंगल लेग भी आपका चलता है अगर सिंगल लेग पर भी अगर आपको development company 15% देता है तो पर भी लगवाग सारे 6000 रुपिया होता है क्यासर सारे 6000 रुपिया हमें एक पर भी बार चल सकता है कि ने चल सकता है आराम से चल सकता है ठीक है उसमें अगर आपका दीरे दीरे अगर आपका other leg भी है मानोढलीजा आप तो एक leg बेबता है सिंगल leg बेबता है other leg हाथ other leg से अलग आएगा क्योंकि अगर आपके नीचे कोई डैमंड है तो जिस तरह से एम इसमें आपको 64 से मिला फिर यह सकेंड लेगा है कोई डैमंड वाला ने समझे यह सिंगल यह डैरेक्ट में नहीं है अगर इसके नीचे और लेगा है और उसके नीचे माल लेगा है उसका जितना भी लेगा है सब पर व हुए 64-100 रुपयां ले लिए कि उसके नीछे और लेग नहीं है ठीक है अगर सुनील जी के नीचे क कुए अदमी एस्टा रहा है यहाँ पर रबदार कुमार सा ही ठीक है यहाँ पर आप यहाँ पूजी अचलना जरूरी यह एँ आप च्टार रहा है और आपके नीचे डैमइंड है कुछी सुनिल जी सुनिल जी तो आपका क्या होगा आपका कमिशन किदना बने मागा ठीक है क्योंकि स के इक ही लिग चल रहा है दूसरा लीग नहीं चल रहा है यहां्प यहां पर रविं स्वेनिश test भी तो बनेगा जो अभी 25 में है आप जो Trump लिए यहां लीजिए अच्छा तरीकास तो कि आप सुनिल जी का क्या है यह चौन लेग चल रहा ठीक है सुनील जी का यह सुनिल जी कौन क्या होगे उनका फर्स जन्रेशन पर क्या मिलेगा मालीजिए यहां पर सुनिल जी का बिजनेस है मालीजिए यहां पर बिजनेस है तो फर्स जन्रेशन पर कितना मिल जाएगा आपको पांच परसेंट फिर सेकेंड जन्रेशन पर चार परसेंट फिर थर्ड जन्रेशन पर आप पहला जनरेशन में मालेजिए अपना ले लिए एक हजार आप इस पान्चों पिर आपको लेना आप है मालेजिए सपोर्ज ए्ट की पहला जनरेशन पिर चालीस जार का बिजनएस गया है 40े женщine का कितना मिल जाएगा कितना मिल जाएगा पांच परसेंट इस पर मिलेगा तब पांचों का बीस कितना हो गया दो हजार फिर यह सेकेंड वाला पर के मालेज़ तीस हजार है तो तीस हजार का चार परसेंट कितना हो जाएगा बारह सो रुपया फिर आपका यह तीसरा हो गया तो बीस हजार का बीस ह हो गया फिर आपका यहांपर 15000 का सब्सक्राइब फिर पर diversity सठ्सक्त कर्थ परसेंट्ट फिर इस फिर यह चःफ आज दस ज़ार न पर बहुंध कर 10 हो जाये Gaza करता नो एक निए 15 इस आप यह बना 2020 आनफे 307 सब्सक्राइब वारहर च्रोपर 30 humanos Ce ne लगबग आपका 500 रूपया हो गिया तो यह 500 रूपया किस लेक से आया है एक लेक से ठीक है सा 흥ी और क्यों यह लेक किसके निचे हुए सुनिल जी के निचे उनका चौन लेक चल रहा है तो छोगो लेक पर इसी तरह से आप ठीक है why business पे different करता है कि आपका business कितना है development पे depend करता है ठीक है अगर आपके नीचे आगर वब अदम आहिए आपका जतना भी लेग आपको development मिलेगा तो हर एक लेग पर आपको कितना मिलेगा 15 परसंट तक आपको मिल सकता. ठीक है? पहला जनरे सन पर. यह जो आपका इसका जो पहला जनरे-सन होगा उस पर मिलेगा. बाज़ समझ लिजे. अगर उसके नीचे भी अगर छटा मान लिजे यहाँ पर छटा में भी कोई इस्टार है उस पर आपको कुछ नहीं मिलेगा. मालनीजी रबिंदर जी है ज्याए सुनिल जी जो भी आदमी है खाली आप इस्टार भी बन गए आपके नीचे एक बरा लेवल बन जाता है आने वला समय में क्या होगा बरा लेवल से क्या मिलेगा अब है अभी के डिट में क्या है कि 90% आदमी का बरा बिजनेस हाई ही नहीं स से आपका income मिलेगा तो एक सिंगल लेग से आज तक दुनिया में कोई ऐसा प्लान ने होगा कि जो अगर आप एस्टार हैं अगर आपके नीचे डैमन्ड भी है उसका टोटल बिजनेस पर आपका 15% तक development आएगा एक से 5 जनरेशन तक पास समझे कि ने समझे अगर उसका जितना अगर अगर बीस बो लेग होगा तो अगर आप एस्टार हैं आपके नीचे अगर तो बीस बो लेग है तो बीचत पर 25% को कि जैसा को आदमी star ही है को स्टार रूबी है को डै prac है ऐसके निचे अगर मकाम हम निकार रूपया स्कोडिल आपके नीचे को आदमी डैमंड है चिसा को महनत कर ना जरूरी है क्योंकि आज तक कोई भी company नहीं है कि जो आपको single leg पे आपको income देगा मच्जी एक्षन क्या है फिपंच generation तक आपको single leg पे income आपको देने का काम करता है अब बाद मांकी क्या हो जाता है कि international profit share 2% तो भी या आप एस्टार है दीए profit share आपको नहीं मिलेगा क्योंकि ये profit share किसको मिलता है only for diamond ठीक है यह पूरा बिजनेस से calculation होता है पूरा बिजनेस होता है उसका 2% निकाल के जितना भी diamond होता है उस diamond में बांट दिया जाता है इसके बाद क्या मिलता है कि leadership आपका 15% ठीक है यह leadership क्या हो गया कि आपके नीचे जैसे कि अभी मान लिजे की हम बावलुजी बावलु जी हम अभी क्या है ? माली姐 double diamond है, मेरे नीचे imagine की diamond है इसके नीचे भी diamond है अगर मेरे नीचे diamond है तो पहला क्या हो पहला जो, diamond होगा उसमे 5% अपको बाद को 5% प्रेंट होगा फिर सकेंड होगा उसमे जा कि हाँ दो परसंट बढ़ने लगता है अभी जैसे आपको कहिएगा कि लीडर्शिप हमको चाहिए डेवलप्मेंट तो मिल जाएगा एस्टार को भी मज लीडर्शिप के लिए आपको डेमंड बनना परेगा क्योंकि आपके नीचे अगर डेमंड है जैसे सुनिल जी के नीचे नीचे लिडर्शिप लेने के लिए पूरा ग्रूप से लिडर्शिप 5% लेने के लिए उसको क्या पर करना परेगा वहां डेमंड बनना परेगा जब डेमंड ने बनिएगा तो 15% को छोड़ दीजिए ये ख्वाब आपका बना रहेगा ये 15% जो डेवलप्मेंट है वह ख महीने होगा मैं आपको चाहिए लीडर्शिप लीडर्शिप मतलब क्या हो गया कि आगे बरना है तो लीडर्शिप के लिए आपको क्या करना होगा कि अपना डेमंड बनना जरूरी है जब अपना डेमंड बनिएगा तो आपको लीडर्शिप लीडर्शिप हजार में नहीं आता है leadership क्योंची में आता है? लागों में आता है, जो आदमी ये leadership लेने लगता है, तो minimum इसका income 50,000 से start होता, लाग 2,4, लाग भी इसका income हो जाता है, जैसे भी बेजनासतर है, उनके नीचे बहुत सरा diamond है, तो diamond है तो diamond में हम भी diamond है, आप भी diamond है, आप भी 37 पहे, हम भी 31 डिफिरेंस यहां खतEP हो गी है हम दुन्ह आतमीं उत्मूंड़ हो गाया है माल लिजे कि मेरा डैमंड है माल लिजें हमेंक एस टैमंड है, मैरा पूरा गूरूत का बिजनेस कितना है, 50,000 तो यह 50,000 का सेल्स फ़ल्व कितना हो गया? 70,000 तो 70,000 का पहला अगर हमें start diamond है जैसे यह बजनास तरह है बजनास जी की निचा में पहला हमें start diamond है तो 70,000 पर कितना मिलेगा? 5% यह 35,000 रुपया एक वो आपको कोंची में मिलेगा? एक diamond पर अगर मेरे ग्रूप में आपको 10 गो 20 को diamond है तो 20 गुना 4,000 कर दीजिए कितना हो जाएगा? 80,000 हो गया खाली leadership हो गया यह जो आपका leadership इसके बाद development अलग बनेगा difference अलग बनेगा आप जो marketing करियेगा अलग बनेगा उसलिए होता है कि आपका leadership जब आपके नीचे diamond बनना शुरू हो जाता है आपका leadership बहुत जएदा हो जाता है लागों में इनकम आना शुरू हो जाता है तो सर आज जएदा हमने कहेंगे क्योंकि बिजनेस को जएदा हम बताएंगे तो गोचपच कर जाएगा फिर होगा फिर प्लान होगा एक बार ने होगा बरावर होते रहेगा तो जो भी आप लोग को दिक्कत हो तो इस वीडियो के माद्यम से आप like भी करिए subscribe भी करिए और comment भी करिए क्योंकि हम भी इंसान है हमसे भी गलती होता आप comment करिएगा तो हम वीडियो को चाहेंगे अगला वारती उसको सुधार के मनाने का परियास करेंगे शिखने का उम्र जब तक आप कईचे बुड़ा हैं जब तक मरते नहीं है तब तक आपको सिखना जरूरी है उसी के साथ हम वीडियो के यहीं खतम करते हैं बॉर्मॉर्मॉर्मॉ